आइडेंटिटी के लिए आप सबने आवाज़ उठा है, अच्छी बात है। और जब तक आप आवाज़ नहीं उठाओगे तब तक आप गुलामी ज़िंदगी जियोगे। ये तो हम अपनी इसी Ubharta Jharkhand में कब से हम बोल रहे हैं। दोस्तों, गुड फ्राइडे पार हो गया है और गुड फ्राइडे को लेकर के एक गाना रिलीज किया गया था और गायिका थी मेरी हंसदा और वो है संताली कैटेगरी में आता है और संताली समाज के लोगों को इस गाना पर आपत्तिजनक जताई है और जिससे लेकर के आप सबने देखा, अगर सोशल मीडिया जैसे प्रिंट मीडिया जैसे अगर आप उससे अगर वाकिफ़ हैं तो इससे आप बेहतर जानते हैं, क्योंकि जिस तरह से लोगों का गुस्सा आक्रोश है और उस लोगों का मानना है कि मेरी हंसदा जो भी हमारे धर्म की आस्थाओं पर ठेस पहुंचाया है और इसके लिए उन्होंने जोर शोर से विरोध किया है। और हम आपको इसी के बारे में थोड़ा चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि गुड फ्राइडे पिछले दिन में ये हो गया है और गुड फ्राइडे को लेकर के एक गाना रिलीज किया गया था और खास उसकी बोल थी कि यीशु संगे लड़ाई की ना मरंग बुरू शैतान, कुछ ऐसा कुछ टाइटल था। और संथाल समाज लोगों का कहना है कि यीशु मसीह लड़ाई किया था, मरंग बुरू शैतान के साथ लड़ाई किया था, ये उन लोगों का मानना था। क्योंकि गुड फ्राइडे की इतिहास को अगर आप नहीं जानते हैं तो हमारा इसी Ubharta Jharkhand में ऑलरेडी वीडियो है कि गुड फ्राइडे क्या है, कुछ ऐसा कुछ टाइटल है, आप जाके देख लीजिए। क्योंकि गुड फ्राइडे आखिर क्या चीज़ है इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। और जब इससे लेकर के जब गुड फ्राइडे में ईसा मसीह मरंग बुरू के साथ लड़ाई किया था और इससे कोई किसी तरह का दूर दूर तक ऐसा कोई जिक्र नहीं मिलता है कि यीशु मसीह मरंग बुरू के साथ लड़ाई किया था, ऐसा कोई जिक्र नहीं है, कहीं पे उल्लेख नहीं है। और जिस तरह से संताल समाज लोगों का मानना है कि मरंग बुरू को शैतान कहा रहा है, मरंग बुरू को शैतान मान रहा है, शैतान का शब्द इस्तेमाल किया जा रहा है, ये उन लोगों का कहना है। और बात यह है कि यीशु मसीह की इतिहास को हम थोड़ा चर्चा कर ही लेते हैं, क्योंकि जब उसकी अरेस्ट हो जाती है, जब रोम साम्राज्य की, जब रोम गवर्नर था, ऐसे स्थिति में उस, उसकी सजा सुनाई दी जाती है जब यहूदियों द्वारा इसकी विरोध होती है। और जब शुक्रवार का दिन होता है तो उसको लगभग दोपहर का समय होता है और उसी समय क्रूस पर लटका दिया जाता है, उसके पश्चात मर जाता है और दूसरे दिन जब जी उठता है कब्रिस्तान खाली हो जाता है। बात यह है। और जब इस तरह का गाना की जब बोल निकलती है तो आप सबको पता है कि गेहूं के साथ गुण भी पिसा जाता है, है ना, क्योंकि गेहूं के साथ रहने से गुण भी पिसा जाता है, ये बात तो सच है। और ये बात यही है कि आप सब समझ रहे होंगे कि मैं क्या चीज़ बोल रहा हूँ कि गुण के साथ गेहूं भी पिसा जाता है। और यही बात को लेकर के पूरे ईसाई समुदाय पर कभी आक्रोश है संताल समाज के लोगों का कि ईसाई लोग हमारे मरंग बुरू देवता को, मरंग बुरू जिसे हम खुदा मानते हैं, जिसे हम पूजते हैं, उसको शैतान का शब्द कह रहा है, ये उन लोग का मानना है। लेकिन गुड फ्राइडे जिस दिन इसकी गाना की बोल थी, ये एक तरफ से गलत है, सरासर गलत है। इसका कोई मरंग बुरू के साथ कोई किसी तरह का कोई युद्ध नहीं हुआ था, ये बिल्कुल गलत है। और जिस तरह से मैरी हंसदा जिस तरह से गाना की बोल कर रही है, गाना की जो बोल लिखी है, जो भी स्क्रिप्ट बनाई है गाना की बोल हिसाब से, ये गाना बिल्कुल गलत है कि गुड फ्राइडे में यीशु मसीह कोई मरंग बुरू के साथ कोई लड़ाई युद्ध नहीं किया था। ये कतई बर्दाश्त नहीं होगा, क्योंकि इसकी अगर देखा जाए ये ये शायद कुछ लाइन टाइटल में अगर उसने कुछ गलती किया होगा या फिर उसकी कोई गलती फहमी होगी, ये उसकी समस्या हो सकती है। क्योंकि जिस तरह से गुड फ्राइडे के बारे में अगर आप देखोगे, सच्चाई यही है कि आप सबने सुना होगा, मैंने बता दिया है कि गुड फ्राइडे यीशु मसीह की मरण दिन को याद किया जाता है और तीसरा दिन जब जी उठता है तो उसी दिन एक तरफ से देखा जाए तो कब्रिस्तान से उठ होने की खुशियाँ भी होती है और जिसे गुड फ्राइडे के नाम से भिखारी लोग इसी दिन को शायद मेरे ख्याल से मनाया जाता है, गुड कहा जाता है। लेकिन जिस तरह से मैरी हंसदा की जो बयान और जिस तरह से मैरी हंसदा की जो लिखी गई बात को या फिर कही गई गाई गई बात को यीशु मसीह मरंग बुरू के साथ लड़ाई किया था, ये सरासर गलत है। इससे मैं भी संतुष्ट नहीं हूँ, क्योंकि ऐसा कहीं लिखा ही नहीं है और ऐसा आज तक मैंने कभी सुना ही नहीं है, क्योंकि मरंग बुरू के साथ यीशु मसीह लड़ाई किया था। <laughs> ऐसा तो मैंने कहीं देखा ही नहीं है। लेकिन ये शायद आप सब या फिर उसकी कोई किसी तरह का कोई गलती फहमी होगी, ये तो आप लोग जाने या फिर उसी समझे, क्योंकि उसका सच्चाई यही है और इसी को लेकर के मृत्यु को विजय प्राप्ति की थी और इसी का दिन को एक ईस्टर डे के रूप में भी जब आने का समारोह होता है या फिर उसकी आने की खुशियाँ में ये चीज़ मनाया जाता है। और आप सब शायद ये आप सबको कई लोगों के संताल समाज के लोगों में भी ये आक्रोश है कि हमारे धर्म के नाम पर ईसाई लोग गुमराह कर रहे हैं, ये सच है, कई लोगों का मानना है। लेकिन ये ऐसा नहीं है, क्योंकि उसकी लाइन जो बोलने को जो लिखावट या फिर स्क्रिप्ट हो सकता है गलती की होगी या फिर ऐसा कोई किसी तरह का लिखने की तरीका जो भी डायरेक्टर लोग हैं ये लोग कोई गलत फहमी किया होगा, ये भी हो सकता है। क्योंकि ईसा मसीह मरंग बुरू के साथ लड़ाई नहीं किया था, लड़ाई नहीं किया था, ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं है कि मरंग बुरू कौन है, मरंग बुरू कहाँ का मरंग बुरू, ये जो तमाड़ खूंटी में मरंग बुरू है, बड़ा पहाड़ को बोलते हैं मरंग बुरू, वहाँ का मरंग बुरू के साथ लड़ाई किया था क्या? <laughs> ऐसा नहीं हो सकता दोस्तों, ये चीज़ आप सबको समझ में आनी चाहिए, क्योंकि बड़ा पहाड़ के साथ यीशु मसीह कभी लड़ाई नहीं किया था, मृत्यु पर विजय प्राप्त किया था और उस शब्द को मृत्यु दंड स्वरूप दिया गया था, जिसे विरोधी लोगों द्वारा उसको क्रूस पर लटका दिया गया, तीसरा दिन उसको कब्रों में मृत्यु से छुटकारा पाया। ये चीज़ है सच्चाई, लेकिन ऐसा कोई लड़ने का कोई काम नहीं है, तो ये लोग गलत कर रहे हैं और जिस तरह से गलत का सजा तो खुदा ही जानता है। और ये सब आप सब सोशल मीडिया से वाकिफ हैं, क्योंकि जिस तरह से लोगों को अगर गलत तरीके से सिखाओगे ये तो आप सज़ा खुद भोगने के लिए तो तैयार रहना ही पड़ेगा। क्योंकि और बात रही कि हमारा इस भारत देश में धर्म निरपेक्ष देश है, सभी धर्म का सम्मान करने की आवश्यकता है और इससे मैं संतुष्ट नहीं हूँ कि ये इसकी जो लिखने की लाइन ये बिल्कुल गलत है। मैं इस चीज़ को गलत मानता हूँ और गलत ही है, क्योंकि ईसा मसीह कभी कोई मरंग बुरू बड़ा पहाड़ के साथ कभी लड़ाई किया ही नहीं था, लड़ाई किया ही नहीं था। और इस चीज़ को मैं किस तरह से बताऊं कि ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं है। अगर आप पूरे बाइबल को अगर आप टाटो लोगे ना तो कहीं लिखा हुआ नहीं है वो किसी पहाड़ से ऐसा कोई युद्ध नहीं किया था।
और ये चीज़ आप सबको समझने की आवश्यकता है, क्योंकि जिस तरह से लोगों का आक्रोश है और ये कई सारे ईसाई लोगों में भी इसे बात को लेकर के वो लोग तो देख ही रहा है, क्योंकि वो लोग को पता है ईसा मसीह कोई बड़ा बुरु के साथ, बड़ा पहाड़ के साथ कोई लड़ाई नहीं किया था, फिर कोई मरंग बुरु देवता के साथ कोई लड़ाई नहीं किया था। देवता तो यहाँ का पहाड़ है, लोकल पहाड़, लेकिन मृत्यु पर विजय प्राप्त किया था और यहूदी विरोधी लोगों पर। यही से लेकर के गुड फ्राइडे का दिन ईस्टर डे के रूप में काई तीन जन holiday, great day, black day, black Friday ऐसे काई नाम से आप जान सकते हैं। लेकिन आप असली सच्चाई को जानने की आवश्यकता है। ये मरंग बुरु सबसे कोई लड़ाई नहीं किया था। आप सबको असली जानो, इतिहास को जानो, इतिहास को जानो, सीरियल इतिहास को जानना पड़ेगा, सच्चाई इतिहास को जानना पड़ेगा, तब जाके आप, आप ये चीज़ को व्याख्या कर पाएंगे। लेकिन जिस तरह से मैरी हंसदा की जो बोल है, ये कतई एक, ये तो नॉर्मल सी बात है कि बड़ा पहाड़ से लड़ाई किया, ऐसा कुछ नहीं है। ये लोग का कुछ टाइटल गलत हो गया या फिर किसी तरह का कोई गलत फहमी हो सकती है, लेकिन ऐसा यीशु मसीह बड़ा पहाड़ के साथ कभी लड़ाई नहीं किया था और ना ही मरंग बुरु के साथ कोई लड़ाई नहीं किया था। जिस तरह से लोगों को ट्रांसलेट करने में जो दिक्कत हो रही है, ये लोगों की समस्या है और इस समस्या को समाधान करने के लिए बस एक ही उपाय है कि आप सच्चाई इतिहास को जानो, सच्चाई इतिहास को पढ़ो और सबसे बेहतर यही होगा कि आप उस सच्चाई इतिहास को जान करके आप खुद समझ जाओगे। और जिस तरह से हमारे इस संताल लोगों के समाज में ये आक्रोश है कि ईसाई लोग हमारे धार्मिक आस्थाओं पर ठेस पहुंचाने का काम करता है, जिस तरह से आज के दौर पे सरना कोड धर्म की जब मांग हो रही है, ऐसे लोगों की वजह से जब इस तरह का इंटरफेयर करते हैं तो सच में लोगों को आक्रोश आती है। और इसीलिए ये टाइटल बिल्कुल गलत है। This is the wrong of title in song, नहीं समझे। यही सबसे बड़ा मुद्दा है कि ईसाई धर्म का जो धर्म गुरु जिसे आप बोल सकते हैं या फिर धर्म प्रवर्तक बोल सकते हैं, ईसा मसीह एक देहधारी था, इंसान जाति था, इंसान की कोख से पैदा हुआ था, वो किसी पहाड़ से लड़ाई नहीं किया था। <laughs> और ये चीज़ आप सबको समझ में आने चाहिए, किसी मरंग बुरु के साथ लड़ाई नहीं किया था, मृत्यु पर विजय प्राप्त किया था। मृत्यु पर विजय मतलब आप समझते हैं, दूसरा तीसरा दिन जिंदा किया गया, उसे स्वर्ग से उठा लिया गया, ये बाइबल में मिलती है। लेकिन आप सबको सच्चाई को जानने की आवश्यकता है, क्योंकि ये भी कहा गया है कि जिस दिन आप सच्चाई को जानोगे उस दिन सत्य ही तुम्हें आज़ाद कर देगा। इसीलिए सत्यमेव जयते का शब्द हम अपनी संविधान में व्याख्या करते हैं। और जिस तरह से हमारा भारत देश धर्मनिरपेक्ष देश है, इससे लेकर के ऐसे गायक भी कई तरह के गायक, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ईसाई लोग ही ऐसे हैं, कई ऐसे गायक भी हैं। आज आज का दिन ना ये गा, गाना निकली है, लेकिन ऐसा ही कई तरह की गाना भी हमारे भारत देश को इंटरफेयर करने की कोशिश करता है। और अच्छी बात है, मैं इस विरोध के लिए मैं सबको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप सब ने अपनी आस्था, अपनी धार्मिक की आइडेंटिटी के लिए आप सबने आवाज़ उठा है, अच्छी बात है। और जब तक आप आवाज़ नहीं उठाओगे तब तक आप गुलामी ज़िंदगी जियोगे। ये तो हम अपनी इसी Ubharta Jharkhand में कब से हम बोल रहे हैं। इसीलिए पिछले वीडियो में आप सबने देखा है, मैंने कहा है कि यदि आप नहीं बोलोगे तो कल की तारीख में आपके बच्चे को लूले कर दिए जाएंगे, लंगड़े कर दिए जाएंगे, आप बोल नहीं सकते हैं। ये चीज़ मैं आपको इसी Ubharta Jharkhand में मैंने रिपीट करके बताया था और यही विरोध प्रदर्शन करके मुझे खुशी हो रही है कि आप अपनी धार्मिकता के लिए अपना सीना को चौड़ा किए हैं। इस चीज़ के लिए मैं आप सबको, समाज के लोगों को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप अपने धर्म की आस्था के लिए, रक्षा के लिए आप आवाज़ उठाइए, उठाइए, क्योंकि हमें उठाने की आवश्यकता है, क्योंकि हमें हमारे भारत देश में आज़ादी मिली है, हम अपनी आवाज़ को उठाने की ज़रूरत है। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि पूर्वज की कुर्बानी से कुछ करो ऐसा, दुनिया बनना चाहे आपके जैसा।